नमस्ते फ्रेंड्स, IRA RANGOLI ARTS में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों ने बताया कि सर आप जो कलर रखते हैं वो नॉर्मली कैसे होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने जो कलर, जो आप शेडिंग देख सकते हो, वो शेडिंग आप नॉर्मली हम 15 कलर यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने कुछ 13 कलर्स दिए हैं। यही सीक्वेंस अगर आप फॉलो करेंगे तो आपकी जो भी rangoli आप यूज़ करने चाह रहे हो या निकालने निकालने वाले हो उसके लिए काफ़ी ईजी हो सकता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमने ये ग्रीन कलर का शेड यहाँ पर रखा है। ग्रीन कलर का ऑलरेडी मतलब 4 कलर्स होते हैं, यहाँ पर पीकॉक ग्रीन कलर नहीं है, बाकी ग्रीन, पैरेट ग्रीन, पिस्ता कलर, और उसके बाद उसके ऊपर आप येलो कलर ले सकते हो। Yellow colour actually green colour में भी जा सकता है या फिर रेड कलर के शेडिंग में भी जा सकता है। उसके बाद हमने फिर यहाँ पर भंडारा या फिर आप मैंगो कलर कह सकते हो, ऑरेंज कलर, रेड कलर, उसके बाद पिंक, रानी कलर, उसके बाद ये वांगी कलर है। उसके बाद चाहिए तो आप ब्लैक कलर भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर आप ये पर्पल कलर या जामुनी कलर भी आप यूज़ कर सकते हो। इसके बाद और एक कलर होता है इसमें बीच में, यहाँ पर अवेलेबल है नहीं, ये नीला कलर होता है और उसके बाद स्काई ब्लू। अगर इसी शेडिंग में अगर आप रखेंगे तो जो भी कलर आप एक rangoli के लिए आप निकाल रहे हो तो आपको ये काफ़ी ईजी हो सकता है। उसके बाद कौन सा शेडिंग लेना है उसके लिए काफ़ी कन्फ्यूजन नहीं होगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पर हमने rangoli भी रखी है। उसके बाद ये ब्लैक कलर rangoli मिक्स है, जो अगर कुछ एक्स्ट्रा इफेक्ट अगर आपको देना है rangoli में तो आप वो आराम से दे सकते हो। और यहाँ पर जैसे हमने कुछ वीडियो में भी बताया आपको कि पेपर चाहिए, उसके बाद छन्नी कौन सी चाहिए आपको, इसके बारे में भी हमने बताया है। और ये कपड़ा है जो नॉर्मली यूज़ करने के लिए एक कलर होने के बाद आप ये उससे हाथ पोंछ सकते हो ताकि दूसरे कोई कलर में नहीं जाए। इसके लिए हमने ऑलरेडी एक अलग वीडियो बना के रखा है। और पेपर क्यों चाहिए इसके लिए भी हमने बताया है। जो भी आप कलर यूज़ कर रहे हो वो हमने बाहर रखा है, वो पेपर के अंदर नहीं रखा है और पेपर बीच में रखा है। अगर जो भी कलर आपका एक्स्ट्रा हो रहा है तो आप ये पेपर के बीच में डाल सकते हो। और सबसे इम्पोर्टेंट एक मग चाहिए आपको कलर या फिर rangoli कैरी करने के लिए, और ये सब कलर इकट्ठा एक जगह पे जाने के लिए हमने आपको एक मतलब एक बैग भी है, आप वो बैग भी मतलब बैग में ही रख सकते हो। और नॉर्मली ये जो कलर मैं यूज़ करता हूँ ये ऑलमोस्ट साल भर भी आराम से कलर रह सकता है। अगर आपको ये कलर चाहिए तो आप ये ज़रूर व्हाट्सअप कर सकते हैं हमें। व्हाट्सअप नंबर है प्लस नाइन वन, अगर इंडिया के बाहर से आप ऑर्डर या फिर कॉल कर रहे हो, plus nine one eight nine eight three six two three four seven two. हम आशा करते हैं कि वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा। काफ़ी काफ़ी बेसिक चीज़ होती है कभी-कभी rangoli के लिए, लेकिन यही बेसिक चीज़ें हम काफ़ी बार अनदेखा करते हैं। इसीलिए जो rangoli निकालते हो बाजू में बहुत ज़्यादा वेस्टेज होता है और वो दिखने में ठीक नहीं दिखता है। आई होप आपको ये छोटी-छोटी जो चीज़ें हम बता रहे हैं rangoli के लिए आपको ये काफ़ी अच्छा लग रही होगी। Thank you.